Good morning dear students. How are you all? I hope you all are fit and fine. Dear students, welcome back to our EVS class. Dear students, do you know today what we will do? We will do season. आज हम क्या पढ़ेंगे? सीजन्स। ओके बेटा, सीजन्स क्या होता है? मौसम। Okay, come on the first picture. Which picture is this? This is summer's picture. बेटा ये कौन सा सीजन है? समर, समर सीजन। बेटा आपको पता है समर सीजन में हमें बहुत गर्मी लगती है, है ना? ये देखो यहाँ सन दिखाई दे रहा है ना। समर सीजन कौन सा सीजन होता है? जिसमें हम कॉटन के क्लॉथ्स पहनते हैं, है ना? बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, फैन, कूलर, एसी, है ना, ये सब हम ऑन रखते हैं। ओके, और हम कूल कूल ठंडा ठंडा खाते हैं समर सीजन में। Now come on the next season. This is winter season. Now you know very well winter season is going on, और हमें विंटर सीजन में बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, है ना? हम वुलन क्लॉथ्स पहनते हैं और हम ठंडा नहीं खाते, गरम गरम खाते हैं, है ना? तो बेटा this is winter season. Now come on the next picture, monsoon. This is monsoon. Okay, monsoon season कैसा होता है बेटा? जिसमें बारिश आती रहती है उसको हम मॉनसून सीजन कहते हैं, और हम इसको रेनी सीजन भी कह सकते हैं। Okay, now come on the next picture. This is autumn. बेटा ऑटम सीजन कौन सा होता है? पतझड़ का मौसम, जिसमें पेड़ों से पत्ते गिरते हैं। ओके, इसको हम कौन सा सीजन बोलते हैं? Autumn season. Now come on the last one. This is spring. बेटा स्प्रिंग सीजन कौन सा होता है? जिसे हम वसंत ऋतु भी कहते हैं। ओके, स्प्रिंग सीजन में बेटा पेड़ों पर नए नए पत्ते आते हैं, है ना? ये देखिए नए नए हर जगह हमें हरियाली दिखाई देती है। इस मौसम में बेटा हमें ना तो ज़्यादा ठंड लगती है ना ज़्यादा गर्मी लगती है। ये बहुत ही सुहावना मौसम होता है। पेड़ों पर नए नए पत्ते आते हैं, फ्लावर्स आते हैं, है ना? देखो बटरफ्लाई भी दिखाई दे रही है, है ना? तो ये सीज़न बहुत ही अच्छा और सुहावना होता है। कौन सा सीज़न है ये? Spring season. Okay, तो so these are seasons: summer season, winter season, monsoon, autumn and spring. These are seasons. Now come on the next pages.
Page number forty and page number forty one. आज हम क्या करेंगे? See the pictures and write the first letter of season. बेटा देखिए दोनों पेजेस करने हैं आपको। यहाँ आपको पिक्चर्स दिखाई दे रही हैं, है ना, और ये है रिलेटेड सीजन से। तो आपको पिक्चर्स को देखना है और क्या लिखना है? सीजन का फर्स्ट लेटर लिखना है। ओके, आपको दोनों पेजेस वर्क करने हैं। मैं आपको समझाती हूँ कैसे करना है। Come on the first picture. This is an umbrella. और बेटा अम्ब्रेला पर क्या दिखाई दे रही है आपको? रेन। अभी हमने पीछे कौन सा सीजन सीखा था? Monsoon season. ओके, तो हम क्या राइट करेंगे मॉनसून का? M, first letter, capital and simple like this, M. Okay, now come on the next picture. This is an ice cream. This is an ice cream. बेटा आइसक्रीम हम कौन से सीजन में खाते हैं? समर सीजन में। तो हम क्या राइट करेंगे समर सीजन का? First letter S, capital and simple like this. Okay, now come on the next picture. This is a butterfly. बेटा बटरफ्लाई कौन से सीजन में आती है? आपको पता है ना, मैंने अभी समझाया था आपको, स्प्रिंग सीजन में। ओके, कौन से सीजन में आती है? स्प्रिंग सीजन में। देखिए मैंने आपको बताया था यहाँ बटरफ्लाई है। बटरफ्लाई कब आती है? स्प्रिंग सीजन में, जब पेड़ों पर फ्लावर्स, नए नए फ्लावर्स और ये पत्ते आते हैं ना, सर, हर जगह हरियाली होती है, तब ये बटरफ्लाई आती है। तो बटरफ्लाई कौन से सीजन में है? स्प्रिंग सीजन में। हम स्प्रिंग सीजन का भी फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखेंगे। Okay, S, like this. Now come on the last picture. These are gloves. बेटा ये हम कब पहनते हैं? विंटर सीजन में। ओके, जब हमें बहुत ठंड लगती है तो हम ग्लव्स पहनते हैं, है ना, हाथों में ग्लव्स पहनते हैं। तो हम यहाँ क्या राइट करेंगे? ये कौन से सीजन का लेटर राइट करेंगे बेटा? कौन से सीजन में पहनते हैं हम ये? विंटर सीजन में। तो विंटर सीजन का फर्स्ट लेटर हुआ डब्ल्यू, तो हम क्या राइट करेंगे? W, like this, simple and capital. बेटा आज का हमारा टॉपिक था see the pictures and write the first letter of season. See the pictures, हमें पिक्चर्स को देखना है and write the first letter of season, और सीजन का हमें फर्स्ट लेटर राइट करना है। ओके बेटा, आपको फर्स्ट लेटर कैपिटल राइट करना है, सिंपल। सो बेटा आप टुडे, बेटा आपका आज का अभ्यास, सॉरी पीडब्ल्यू है page number forty and page number forty one. Okay बेटा, आपको ध्यान से करना है और ऐसे फर्स्ट लेटर सिंपल कैपिटल लिखना है। I hope you understood. Thank you, bye bye.